हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे हम चार्ट पे आना चाहेंगे और ये आपका डेली चार्ट है। अब चार्ट का टाइम फ्रेम कुछ भी हो, यहाँ पे आपको एक चीज समझने की जरूरत है। प्राइस देखिए आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा है। अब यहाँ पे प्राइस आपका थोड़ा सा ऊपर भी जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे जा रहा है। यानी प्राइस आपका एक पार्टिकुलर मूव दिखा रहा है, लेकिन यहाँ से हमें कोई क्लियर कट डायरेक्शन नहीं मिल पा रहा है कि यहाँ से फर्दर हमें डाउनफॉल मूव देखने को मिलेगा या फिर हमें अपसाइड मूव देखने को मिलेगा। और मैक्सिमम लोग यहीं पे कंफ्यूज होते हैं और यहीं पे गलत डिसीजन लेके ट्रैप हो जाते हैं। तो यहाँ पे हम कैसे पता करेंगे कि मार्केट का डायरेक्शन आगे आपका अपसाइड बहने वाला है या फिर डाउन साइड बहने वाला है। तो इसके लिए हम एक स्ट्रेटजी फॉर्म किया, उस स्ट्रेटजी के ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पे हम दूसरे एग्जांपल पे आते हैं। दूसरा, अगर आप गेल के स्टॉक्स को देखो तो देख सकते हैं प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में यहाँ पे मूव करता हुआ दिख रहा। अब इसके बाद यहाँ से प्राइस आपका ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी जा सकता है। अगर हम जैसे ही गलत डायरेक्शन में ट्रेड लिए तो यहाँ पे हमें आसानी से ट्रैप में फंसा लिया जाएगा और एज ए रिजल्ट यहाँ पे हम लॉस कर सकते हैं। तो इससे हम कैसे बच सकते हैं, इन सारे टेक्निक स्ट्रेटजी के ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। मार्केट में जब भी कंफ्यूजन होता है तो उसको समझने के लिए हमें एक स्ट्रेटजी, एक टेक्निक का इस्तेमाल करना होगा और उस टेक्निक का नाम है candle blending, जिसके ऊपर हमने पहले भी वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं। बाकी सबसे पहले हम देख लेते हैं छोटा सा ओवरव्यू कि candle blending होता क्या है और इसके जरिए मार्केट जब भी हमें कंफ्यूज कर रहा है तो इस कंफ्यूजन से हम बाहर निकल सकते हैं और मार्केट का एक क्लियर कट डायरेक्शन हमारे सामने आ जाएगा और इसके बेसिस पे हम ट्रैप में भी नहीं फंसेंगे, हम ट्रैप से भी अपने आप को बचा सकते हैं। तो candle blending होता क्या, छोटा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। यहाँ पे हम दो या दो से ज़्यादा कैंडल को एक साथ ब्लेंड करके एक सिंगल न्यू कैंडल का फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पे देखिए दो कैंडल है, पहला कैंडल रेड है और दूसरा कैंडल ग्रीन है। अब आउटपुट हमारा क्या निकलता है, सबसे पहले कैंडल के ओपनिंग पॉइंट को लेते हैं, ये हमारा ओपनिंग पॉइंट हो गया। उसके बाद दूसरा कैंडल आपका क्लोजिंग कहाँ पे दिया वो लेते हैं, यानी पहला कैंडल का ओपनिंग पॉइंट और दूसरा कैंडल या फिर लास्ट कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट। अगर हम दो से ज़्यादा कैंडल ले रहे हैं तो फर्स्ट कैंडल जो भी होता है ओपनिंग पॉइंट और लास्ट कैंडल जो भी होगा क्लोजिंग पॉइंट। फिर उन सारे कैंडल में जो भी हाईएस्ट पॉइंट बना है वो हमारा यहाँ पे हाई बन जाएगा और जो भी लोएस्ट पॉइंट बना है वो हमारा लो बन जाएगा और इस तरीके से ये कैंडल का बॉडी साइज बन जाएगा, बाकी आपका टेल रहेगा। तो इस तरीके से हमारे सामने कैंडल बन के तैयार है।
वैसे ही अगर इसी का अपोजिट कैंडल हो तो पहले कैंडल का ओपनिंग पॉइंट ये ओपन यहाँ पे हुआ है और दूसरा कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट ये ओपन ही वहाँ पे हुआ, क्लोजिंग यहाँ पे दिया, तो ये हमारा कैंडल का बॉडी साइज बन जाएगा। लोएस्ट पॉइंट ये रहा तो लो बन जाएगा, हाईएस्ट पॉइंट ये रहा तो हाई बन जाएगा। तो इस तरीके से कैंडल का फॉर्मेशन होता हुआ हमें देखने को मिलेगा। अब देखिए ये दो जो कैंडल है ये हमें कोई क्लियर कट डायरेक्शन नहीं बता रहा है, जबकि हमें क्लियर कट डायरेक्शन बता रहा है long tail at the top, that means to यहाँ पे बायर्स ज़्यादा एक्टिव हमें दिख रहे हैं। यहाँ पे भी हमें ये दो कैंडल से कोई क्लियर कट डायरेक्शन नहीं मिल रहा है, लेकिन जैसे इसको हम ब्लेंड किए long tail at the top, that means to यहाँ पे सेलर्स ज़्यादा एक्टिव दिख रहे हैं। तो ऐसे ही मार्केट का आपका एक क्लियर डायरेक्शन पता चल जाएगा। वैसे मार्केट में और भी कंफ्यूजिंग सिचुएशन आते हैं, उसके जरिए भी आप candle blending यूज करते हुए समझ सकते हैं मार्केट का डायरेक्शन। जैसे हमने प्रीवियसली एग्जांपल लिया था कि यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर से नीचे आ रहा है, फिर रेड कैंडल बनाया, फिर प्राइस यहाँ से आपका ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर प्राइस आपका यहाँ से ऊपर गया, फिर आपका नीचे आया। अब यहाँ पे हम टोटली कंफ्यूज हैं। फॉर एग्जाम्पल हम एक एक करके बात करते हैं, थोड़ा सा इसको हम जूम कर लेते हैं जिससे आपको क्लैरिटी देखने में मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे रेड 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 कैंडल और यहाँ पे ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम कंफ्यूज होंगे कि मार्केट यहाँ से नीचे जा रहा था लेकिन यहाँ से रिवर्सल ले लिया। तो सबसे पहले हम इन सारे कैंडल को ब्लेंड करते हैं। अब बहुत सारे लोग सोचेंगे कि यहाँ पे हम टाइम फ्रेम चेंज करके भी काम कर सकते हैं। आप टाइम फ्रेम चेंज करके भी काम कर सकते हैं, लेकिन बहुत जगह हमें ऐसे कैंडल ब्लेंड करने पड़ते हैं 3 4 5 10 से 11 12, तो उस टाइम फ्रेम का चार्ट हमारे सामने नहीं रहता है, तो फिर उस टाइम पे आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। आप इस कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, सीख लीजिए और टाइम फ्रेम चेंज करके अगर काम हो जाता है आप वो काम भी कर सकते हैं अपने सहूलियत के हिसाब से, लेकिन इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। तो यहाँ पे हम 1 2 3 4 5 6 7 7 कैंडल को एक साथ ब्लेंड कर रहे हैं और आपको 7 कैंडल का चार्ट नहीं मिलेगा, 5 कैंडल का चार्ट आपको वीकली मिल जाएगा, लेकिन 7 कैंडल का चार्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं, अब देखिए पहला कैंडल का हमें क्या लेना, ओपनिंग पॉइंट। तो पहला कैंडल ओपन कहाँ पे हुआ, इस प्राइस पे ओपन हुआ है, और लास्ट कैंडल ये वाला है, तो इसका क्लोजिंग प्राइस क्या है, ये रहा इसका क्लोजिंग प्राइस। तो ओपन ऊपर हुआ है और क्लोजिंग नीचे दिया है, that means तो ये आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन करेगा, कैंडल कलर आपका रेड होगा। ऊपर में हाई बना है ये, तो ये इसका टेल बनेगा और नीचे में जो लोएस्ट पॉइंट बना है ये बना है, तो नीचे में टेल ये हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे क्या फॉर्मेशन हुआ है, long tail at the bottom. अब कैंडल का कलर रेड है तो यहाँ पे हमें बाइंग का कॉन्फिडेंस नहीं मिल रहा, लेकिन यहाँ पे हमें एक चीज़ आइडिया मिल गया कि जो बायर्स हैं वो थोड़े बहुत क्लियर कट हमें एक्टिव दिख रहे हैं। मतलब अगर हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले रहे हैं तो एक काम करना है कि सेल साइड की तरफ पोजीशंस हमें अवॉइड करना है। मतलब ये हमें अभी भी मार्केट का कोई क्लियर कट डायरेक्शन नहीं दे रहा, लेकिन ये हमें ट्रैप से बचा रहा है, जो हम ट्रैप में फंस सकते थे उससे हमें ये प्रोटेक्ट कर रहा है। उसके बाद फिर देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया, फिर यहाँ पे एक जबरदस्त रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो गया। अब ये फिर से हमें कंफ्यूज कर दिया क्योंकि मार्केट जैसा हम सोच रहे थे उसके अगेंस्ट जाने फिर से स्टार्ट कर दिया। तो फिर से हम इन सारे कैंडल को एक साथ ब्लेंड करने की कोशिश करेंगे, ब्लेंड करके देखते हैं कि क्या कुछ फॉर्मेशन हो रहा है। तो क्या होगा, पहले कैंडल का ओपनिंग पॉइंट, फर्स्ट कैंडल ये है तो इसका ओपनिंग पॉइंट ये रहा। लास्ट कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट जो कि हमें यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है, तो ये कैंडल का बॉडी बन गया, ये इसका हाई हो गया और लोएस्ट पॉइंट हमारा यही बनता हुआ दिखेगा। तो अभी भी कैंडल का कलर रेड है और बॉडी साइज भी काफ़ी बिग है, लेकिन अभी भी बायर्स काफ़ी हद तक हमें एक्टिव ही दिख रहे हैं, यानी बायर्स यहाँ पे कमज़ोर होते हुए नहीं दिख रहे, लेकिन इतना भी स्ट्रांग नहीं है कि हम इसके बेसिस पे बाई साइड की तरफ जा पाए। हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ ट्रिगर्ड पॉइंट चाहिए। तो फिर से प्राइस आपका थोड़ा सा नीचे ऊपर मूव किया है और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल हमें देखने को मिला है। तो अब हम इस ग्रीन कैंडल के जरिए पूरे को एक साथ ब्लेंड करके देखते हैं। तो प्राइस आपका ओपन हुआ इस लेवल करीब और क्लोजिंग दिया इससे जस्ट ऊपर, यहाँ पे हमें क्लोजिंग देखने को मिला है। और हाईएस्ट पॉइंट की बात करें, थोड़ा सा ऊपर हाईएस्ट पॉइंट है और टेल हमारा यही होगा क्योंकि इन सारे पोर्शन का लोएस्ट पॉइंट ये बन गया। तो यहाँ पे देखिए ये कैंडल का फॉर्मेशन किया है, long tail at the bottom, that means to यहाँ पे जो बायर्स है वो काफ़ी हद तक हमें एक्टिव दिख रहे हैं। और अगर आप कैंडल को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करोगे तो ये क्लियर कट आपका हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन किया है और ये आपका बॉटम के आसपास फॉर्मेशन किया है, जो कि हमें स्ट्रेंथ दे रहा है कि आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। फिर प्राइस जैसे इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला है, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेड लेंगे और इस पैटर्न का जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। फिर देखिए अपसाइड मूव दिखाया और हम आसानी से बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। तो हमें यहाँ पे क्लियर कट डायरेक्शन मिल गया और प्राइस यहाँ पे आपका गिरा भी है, तो इस गिरावट से हम अपने आप को पैनिक में नहीं डालेंगे। हमने सारा कुछ सही एनालाइज करते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट किया और अल्टीमेटली जबकि हमें डायरेक्शन के बारे में पता नहीं चल रहा था, लेकिन यहाँ पे हमें क्लियर कट डायरेक्शन के बारे में पता चल गया candle blending टेक्निक को यूज करते हुए। तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरीके से हमें लाइव मार्केट में candle blending टेक्निक का यूज करना है। अब मेन पोर्शन आता है कि सिर्फ इसका नॉलेज जरूरी नहीं है, इसके हमें इंप्लीमेंटेशन पे भी फोकस करने की ज़रूरत है, यानी कब हमें इसका इंप्लीमेंटेशन करना, कब इंप्लीमेंटेशन नहीं करना। इन जनरल अगर आप इंप्लीमेंट करेंगे तो वहाँ से कोई आपको रिजल्ट मिलने वाला नहीं है। जब भी मार्केट में आपको कंफ्यूजन वाला पोर्शन मिले, जब भी मार्केट आपको कंफ्यूज करे, तो उस टाइम पे आपको candle blending technique use करने की ज़रूरत है। और आपको यहाँ पे कोशिश करना है कि जब भी हम इस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन, कैंडल को ब्लेंड कर रहे हैं और जब भी हम बाई या सेल साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर रहे हैं, तो उसके आसपास आपका सपोर्ट या रेसिस्टेंस लेवल होना जरूरी है, क्योंकि ये हमें और ज़्यादा कॉन्फिडेंस देगा और ज़्यादा एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करता हुआ दिखेगा। तो इसलिए जैसे यहाँ पे हमने हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन किया था, तो हमें यहाँ पे देखना था कोई क्रूशियल सपोर्ट लेवल है या नहीं है, या फिर रेजिस्टेंस लेवल है या नहीं है। यहाँ पे अगर हम गौर करते हैं तो 3000 हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल था जिसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, मतलब यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक करके ऊपर निकला है। That means यहाँ पे काफी हद तक हमें एक ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। तो हमें यहाँ पे डुअल कंफर्मेशन मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे भी आपको डुअल कंफर्मेशन चेक करना, एक और कंफर्मेशन हमारे सामने होना चाहिए candle blending टेक्निक के जरिए।
तो ये हमें मार्केट के डायरेक्शन को तो बता देता है, लेकिन उस डायरेक्शन में मोमेंटम है या नहीं है उसका आइडिया हमें सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल आसपास होगा तो उससे हमें मिलता हुआ दिखेगा। तो चलिए यहाँ पे हम इसके एक और एग्जाम्पल पे आना चाहेंगे। उससे पहले बताना चाहेंगे कि अगर आपको यहाँ पे कुछ भी डाउट हो या कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के हम इन्फॉर्मेटिव कंटेंट रेगुलर बेसिस पे आपके साथ शेयर करते रहेंगे और बेल आइकन दबा देंगे तो ये कंटेंट आपके पास पहुंच जाएगा और आप मिस नहीं करेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज करते रहिए। अब यहाँ पे देखिए वापस से प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे हमें क्या कुछ हुआ है, यहाँ पे देखिए प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करा, ऊपर गया, ऊपर नहीं टिका, फिर नीचे आ गया। अब फिर नीचे से वापस से ऊपर जाना स्टार्ट किया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे आपका एक और रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो गया। मतलब यहाँ पे हम टोटली कंफ्यूज हैं कि करे तो करे क्या। तो वापस से हम क्या करेंगे, जब मार्केट हमें कंफ्यूज कर रहा है तो हमारे सामने candle blending टेक्निक है, हम इसका इस्तेमाल करते हुए क्लियर कट डायरेक्शन का पता लगा सकते हैं। ये वैसे ही काम करता है जैसे जब भी आप कंफ्यूज हो जाते हो, स्पेशली अर्बन एरियाज में, तो आप गूगल मैप की मदद से डायरेक्शन का पता लगा लेते हो। वैसे ही आप candle blending टेक्निक को एज ए मैप की तरह यूज कर सकते हो कि मार्केट जब भी हमें कंफ्यूज करता है तो यहाँ पे हम candle blending के जरिए मार्केट का क्लियर कट डायरेक्शन पता कर सकते हैं कि हमें एग्जैक्टली जाना किस तरफ है। तो वैसे ही पहले कैंडल का ओपनिंग पॉइंट, पहला कैंडल आपका ओपन हुआ है इस वाले पोजीशन पे, तो ये पहला कैंडल का ओपनिंग पॉइंट हो गया। और लास्ट कैंडल का closing point, last candle closing हमारा दिया है इस लेवल के आसपास, तो ये हमारा क्लोजिंग हो गया। मतलब ये कैंडल का बॉडी साइज बन जाएगा और सबसे लोएस्ट पॉइंट ये रहा तो ये हमारा टेल बन जाएगा, और ऊपर में हाईएस्ट पॉइंट ये रहा तो ये ऊपर में टेल बन जाएगा। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये आपका शूटिंग स्टार कैंडल का फॉर्मेशन करता हुआ दिखा। अगर हम कैंडल स्टिक के नेम पे जाए, और आपको कैंडल स्टिक के नेम पे फोकस भी नहीं करना है, सीधे देखना है long tail at the top. Long tail at the top का मतलब एक ही होता है कि यहाँ पे सेलर्स काफी हद तक हमें एक्टिव दिख रहे हैं, सेलर्स काफी हद तक हमें स्ट्रांग दिख रहे हैं। और एट द सेम टाइम एक और काम होता है कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो कमजोर हो रहे हैं। ये नहीं, long tail at the top का मतलब है कि बायर्स की कमजोरी का इंडिकेशन देता है और सेलर्स के एक्टिवनेस और सेलर्स के स्ट्रेंथ यानी सेलर्स स्ट्रांग हो रहे हैं उसका इंडिकेशन देता है। बस यहाँ पे हमें वेट करना, इसके लोएस्ट प्राइस को जैसे ब्रेक करके नीचे जाएगा हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे, और जैसे प्राइस इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे गया हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ अपने आप को डाल सकते हैं और सेल साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे हम कंफ्यूज थे लेकिन हमें मार्केट का डायरेक्शन क्लियर समझ में आ गया कि हमें ट्रेड किस तरफ लेना, ट्रेड लेना नीचे के डायरेक्शन वाला, और उधर हम अपने आप को वेट करते रहेंगे, जैसे अपॉर्चुनिटी मिलेगा हम उस तरफ ट्रेड ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप candle blending टेक्निक का यूज करते हुए अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंप्रूव कर सकते हैं। और यहाँ पे भी हमें एक और चीज चेक करना है कि यहाँ पे जब भी हमने इस तरह के कैंडल का फॉर्मेशन किया, आपका शूटिंग स्टार कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, तो यहाँ पे कोई सपोर्ट या फिर रेसिस्टेंस लेवल है या नहीं है वो यहाँ पे हमें चेक करने की ज़रूरत है।
तो यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो देख सकते हो प्राइस आपका जो वापस लौटा है 100 का क्रूशियल लेवल है जो कि हमारे लिए रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, और इसी लेवल के करीब से प्राइस आपका वापस नीचे साइड की तरफ लौटा, यानी रेसिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट किया और रेसिस्टेंस लेवल की तरफ से हमें रिजेक्शन देखने को मिला है। मतलब इसके आसपास सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल का होना जरूरी है और यहाँ पे हमें सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिला है। तो वैसे ही आप candle blending टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं और मार्केट के डायरेक्शन को क्लियर कर समझ सकते हैं। लेकिन जब भी आप इसके बेसिस पे ट्रेड ले रहे हो तो ध्यान देने की जरूरत है कि इसके आसपास सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल होना जरूरी है। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। सो एक बार फिर से अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कंटेंट पसंद आता है प्लीज लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।